Jai hind everyone, आप सबका आपके यूट्यूब चैनल राष्ट्रीय सेवा पर स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन होने वाला है that is uniform civil code. बहुत दिनों से लगातार न्यूज में चल रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड। आपने देखा अभी मानसून सेशन स्टार्ट हुआ, उसमें दोबारा से यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात हुई। एंड कुछ दिन पहले भोपाल में प्राइम मिनिस्टर जी ने भी यहाँ पर नाम लिया कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड को अब इंप्लीमेंट करना चाहिए। एंड वहां पर उन्होंने एक स्टेटमेंट यूज करी कि अगर एक घर में पांच जने रह रहे हैं तो उन्होंने कहा कि सबके लिए अलग-अलग लॉज नहीं हो सकते, रूल्स नहीं हो सकते। उनका यहां पर कहने का मतलब था कि सबके लिए यूनिफॉर्म हो। इस वर्ड से ही पता लगता है कि ये क्या कहना चाहता है। अभी हम डिस्कस करते हैं, उससे पहले मैं आपको दो स्टेटमेंट्स बता देता हूं। Mister Narendra Modi ji has said implementation of UCC was imperative for India, citing the impracticability of maintaining a dual legal system. Dual legal system मतलब कि दो अलग-अलग जुडिशियल सिस्टम चल रहे हैं, मुस्लिम्स के लिए अलग लॉ है, हिंदूज के लिए अलग लॉ है, लॉ है, पारसीज के लिए अलग है, यहाँ पर सबके लिए अलग-अलग चल रहा है। एंड ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन ने अभी रिसेंटली कहा है, यहाँ पर नोटिफिकेशन निकाली कि जितने भी वेरियस स्टेक होल्डर्स हैं, पब्लिक और रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन सबको कि आप अपना व्यू दीजिए, पर्सपेक्टिव दीजिए regarding the UCC. Now before proceeding मैं आपको पहले इसका मतलब बता देता हूं कि यूसीसी का मतलब क्या है। देखिए यूसीसी यहां पर लिखा हुआ है, वर्ड क्या है पहला, यूनिफॉर्म। आप स्कूल में होते थे, कॉलेज में होते थे, या आप किसी होटल में जाते हैं या रेस्टोरेंट में जाते हो, सबकी एक पर्टिकुलर यूनिफॉर्म होती है। यहाँ वहां पर सभी की सेम यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो that means the uniform one, that means the same one. Civil, civil cases के लिए सिविल कोड यहां पर। अब दो तरह के आपके पास यहां पर केसेस आते हैं, one is the civil case and second is the criminal cases. अब सिविल केसेस कौन-कौन से होते हैं सर और क्रिमिनल केसेस क्या होते हैं, मैं आपको डिस्कस करवाता हूं। फॉर एग्जांपल पहले आपको क्रिमिनल केस पर लेकर आता हूं मैं, ठीक है। आपने कोई मर्डर कर दिया मान लेते हैं, ठीक है, कुछ भी, तो आपके ऊपर क्या लगती है, इंडियन पीनल कोड या फिर क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। आईपीसी बताती है कि क्या ऑफेंस है यहां पर एंड उसके लिए क्या यहां पर पनिशमेंट है। सीआरपीसी बताती है कि कौन सा प्रोसीजर अपनाना है। अब मान लो कि एक हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई यहां पर, अ, क्रिश्चियन है, कोई पारसी है, सभी के ऊपर मान लो हिंदू ने मर्डर किया, मुस्लिम ने किया, क्रिश्चियन ने किया, यहां पर पारसी ने किया, सबके ऊपर सेम आईपीसी लगेगी यहां पर 1860 की, बिकॉज यहां पर इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी रिलीजन सबके ऊपर सेम लगेगा and same as a CrPC. ये तो हुआ क्रिमिनल का। अब इसको तो यहां पर अंग्रेजों ने आजादी से पहले ही कह दिया था कि भाई हमारा जो लॉ है 1860 में, इसके बाद से ये आपके ऊपर लगेगा। बट जब बात आई पर्सनल केसेस की, पर्सनल लॉज की, तो यहां पर आप मान लीजिए हिंदू थे, यहां पर मुस्लिम्स, बीच में बैठे हैं ये यहां पर ब्रिटिशर्स, तो इन्होंने कहा कि पर्सनल जो लॉज हैं उसके बीच में इन्होंने इंटरफेरेंस नहीं करी।
एंड तब से मुस्लिम अपने शरीयत लॉ के हिसाब से चल रहा है, हिंदू उसके यहाँ पर आजादी के बाद ही हिंदू कोड बिल लेकर आते हैं एंड उसके बाद हिंदू को उसके अंडर ले आते हैं। एंड जब मैं ये वर्ड यूज कर रहा हूं हिंदू, तो यहाँ पर हिंदू का मतलब है हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट और जैन्स, इन चारों को हिंदू की डेफिनेशन में काउंटर यहाँ पर क्लियर किया गया है, डिफाइन किया गया है under article number 26 of the constitution, जो कि right to freedom of religion की बात करता है। नाउ यूनिफॉर्म सिविल कोड कह रहा है कि भाई जो सिविल केसेस हैं, भाई अब सिविल केसेस कौन-कौन से हैं? Number 1 is the family. अब फैमिली में मान लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पहले मैरिज हुई, मान लेते हैं मैरिज नहीं चल पाई, सेपरेशन हो गया, मान लो डिवोर्स हो गया, मान लीजिए कोई एडॉप्शन करना है आपको बच्चा, फॉर एग्जाम्पल अभी खाली हिंदूज ही बच्चे को अडॉप्ट कर सकते हैं, मुस्लिम्स बच्चे को अडॉप्ट नहीं कर सकते। उसके बाद मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी, सक्सेशन या इनहेरिटेंस, भाई प्रॉपर्टी के पीछे लड़ाई हो रही है यहाँ पर, ठीक है। आप देखते हैं कि हिंदूज में तो प्रॉपर इक्वल प्रॉपर्टी बांट दी गई, बट मुस्लिम्स में यहाँ पर वुमेन्स को प्रॉपर्टी नहीं मिल पाती, एक डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर खड़ा हो गया। मैरिज की एज आप देखेंगे हिंदूज में डिफाइंड है 18 और 21, उसको भी अभी रीडिफाइन करने वाले हैं, बट मुस्लिम्स में या बाकी उसमें देखते हैं हम अलग-अलग यहाँ पर चल रहे हैं। यहाँ पर क्या हुआ, डिस्क्रिमिनेशन हो गया वुमेन के साथ। सेम आप देखें प्रॉपर्टी में हो गया, एंड सेम आप मैरिज में देखेंगे, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा 494 आईपीसी की। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई यहाँ पर हिंदूज में आ रहा है तो सेकेंड मैरिज नहीं कर सकता यहाँ पर, बट मुस्लिम्स में 4 मैरिज हैं, ठीक है, अनटिल अनलेस वो हिंदूज में पहली मैरिज को लीगली डिवोर्स नहीं कर रहा तो नहीं आ सकता, बट मुस्लिम्स में मैरिज का कंसर्न अलग आ गया। तो ये सारे फैमिली के इश्यूज आ गए। इसके अलावा प्रॉपर्टी का आ गया आपके पास, यहाँ पर प्रॉपर्टी के बाद कॉन्ट्रैक्ट आ गया आपके पास। मान लीजिए आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, मान लो कल को आप सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट हो गया सरकार के साथ यहाँ पर, तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट अगर टूटता है तो सिविल केस आ गया। एंड इसके बाद आपके पास आ गया टॉट। टॉट क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल डिफेमेशन का केस आप किसी के ऊपर डाल रहे हैं, या नेग्लिजेंस का केस आप किसी के ऊपर डाल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरा नेफ्यू कई बार क्या करता है कि मेरे ऊपर मोबाइल फेंक देता है, ठीक है, ऊपर से कई बार गमले पे उसका हाथ लग गया, अब मान लो वो गमला नीचे गिरा किसी के ऊपर, ठीक है, एंड किसी की डेथ हो जाती है या फिर किसी को चोट लग जाती है, भाई वो टॉट आ गया नेग्लिजेंस। एंड बट भाई मेरा नेफ्यू तो अभी 7 साल से नीचे है, तो आईपीसी कहता है भाई 7 साल से नीचे के बच्चे के खिलाफ तो आप इंडियन पीनल कोड भी नहीं लगा सकते, यहाँ पर उसके पास एब्सोल्यूट इम्यूनिटी है। एंड अगर वो 7 से 12 साल का है तो उसके पास क्वालिफाइड इम्यूनिटी है। उसके बाद अगर हम देखें तो 12 से 16 तक यहाँ पर जुवेनाइल वाला केस आ गया, जिसके पास हमें देखते हैं कि जस्टिस यहाँ पे जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड बैठता है। तो ये है यूनिफॉर्म सिविल कोड कि भाई जो भी सिविल केसेस हैं उसके लिए यहाँ पर सेम हो, वो हिंदूज के लिए हो, यहाँ पर मुस्लिम्स के लिए हो, सिख्स के लिए हो, पारसीज के लिए हो, सभी के लिए हो, सेम हो, सो that judiciary के लिए यहाँ पर इजी हो जाए।
अगर हम इसकी ओरिजिनेट की बात करें तो 1835 में इसका ओरिजिनेशन है, जब यहाँ पर कहा गया कि भाई कोडिफिकेशन कर दो सभी लॉज की, ठीक है। बट इन्होंने कहा जो पर्सनल लॉज हैं उनको हम दूर रख रहे हैं, हिंदूज और मुस्लिम्स के जो पर्सनल लॉज हैं उनको हम अलग रख रहे हैं। अब आजादी के बाद अगर हम बात करें तो हिंदूज ने तो हिंदू कोड बिल ले आए, बट मुस्लिम्स यहाँ पे शरीयत के बेस पे ही चल रहा था, ठीक है, एंड चल रहा है। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड कहा गया कि भाई वो सारी ट्राइबल कम्युनिटीज हो, रिलीजियस हो, सब पे सेम लगेगा, बिकॉज हिंदूज ने तो अपना Hindu marriage act, Hindu succession act यहाँ पर लगा लिया, मुस्लिम से अपना मुस्लिम पर्सनल लॉ 1937 लगा लिया। बट अब जब जुडिशरी के पास कोई भी केस जाता है तो जुडिशरी के पास यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, बिकॉज हिंदूज को अलग से डील करना है, मुस्लिम्स को अलग से डील करना है। तो यहाँ पर, यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर जी कहते हैं कि वन नेशन वन लॉ हो, भाई एक ही लॉ हो। एंड आपको सबको पता है बीजेपी स्टार्टिंग से तीन यहाँ पर, यहाँ पर पर्सपेक्टिव पे चल रही थी। नंबर वन पे चल रही थी कि अयोध्या में टेम्पल बनाना है, वो पूरा हुआ। उसके बाद 370 को डी ऑपरेशनलाइज करना है, वो हो गया। कुछ जगहों पे ये वर्ड बोला जाता है कि 370 एब्रोगेट हो गया है, 370 अभी भी एब्रोगेट नहीं हुआ है, 370 खाली डी ऑपरेशनलाइज हुआ है। And number three is the uniform civil code, जो अभी इस सेशन में लाने की पूरी कोशिश कर रही है सरकार। नाउ अगर हम बात करें कि कौन सी कंट्रीज में अभी यूनिफॉर्म सिविल कोड है, ये आपके लिए स्टेटमेंट वाले जो क्वेश्चन आते हैं सीडीएस में, एनडीए में, सीएपीएफ में यूजफुल हो सकते हैं। US, Pakistan, Bangladesh, Malaysia, Turkey, Indonesia, Egypt, Ireland, इन सब में यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड है। इसमें से टर्की इंपॉर्टेंट है बिकॉज न्यूज में था, यहाँ पर अर्थक्वेक आया था। ओके, नाउ इन सब के क्या है, एक ही लॉज हैं सभी रिलीजन्स के लिए। नाउ यूनिफॉर्म सिविल कोड मैंने आपको बताया कि भाई एक लॉ लगेगा, सभी रिलीजियस कम्युनिटीज पे लगेगा, फैमिली का मैटर हो, marriage, divorce, separation, alimony, maintenance देते हैं आप उसके लिए, wardship, adoption, succession, property, contract, tort, सब पे सेम लगेगा। एडॉप्शन मैंने आपको बताया दैट इज अ कारा, यहाँ पर बॉडी है जो एडॉप्शन की वो है कारा, जो कि अपने आप में एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, हिंदूज ही खाली यहाँ पर बच्चे अडॉप्ट कर सकते हैं। नाउ इसको सबसे पहले अगर आप सवाल उठेगा कि सर इसको आर्टिकल नंबर 44 में क्यों रखा, भाई आर्टिकल नंबर 12 से लेकर 35 तक फंडामेंटल राइट्स के अंदर आता है। भाई अगर आपका कोई भी फंडामेंटल राइट वायलेट हुआ तो आर्टिकल 32 यूज करके आप सुप्रीम कोर्ट में पहुंच सकते हो और आर्टिकल 226 यूज कर कर आप हाई कोर्ट में पहुंच सकते हो। बट आर्टिकल 44 डीपीएसपी में आता है, directive principles of state policy. DPSP कहता है कि ये इन्फोर्सेबल नहीं है, ये खाली डायरेक्टिव्स हैं स्टेट को कि आपको यहां पर लॉ बनाते हुए इनका ध्यान रखना है। यहां पर 36 से 51 तक डीपीएसपीज आते हैं एंड इसीलिए इसको आर्टिकल नंबर 44 में रखा गया। इसके दो वो थे यहाँ पे क्लॉज नंबर 1, एक तो अंबेडकर जी ने कहा कि भाई एक तो ऑलरेडी अभी हम पेन में हैं क्योंकि पार्टीशन हुआ है, इसलिए जो यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड है वो डिजायरेबल तो है बट इसे भी वॉलंटरी रखा जाए। नंबर 2, जो मुस्लिम थे उन्होंने इसका अगेंस्ट किया कि भाई ये हमारे जो पर्सनल लॉज हैं उसमें आप इंटरफेयर नहीं कर सकते।
ओके, नाउ डीपीएसपी मैंने आपको बताया इन्फोर्सेबल नहीं है, एंड एट प्रेजेंट जो है यहाँ पर Indian personal law is fairly complex, हर रिलीजन का अपना खुद का लॉ है यहाँ पे स्पेसिफिक, इसलिए यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है। कोर्ट के लिए भी एक ऑल्टरनेट जुडिशियल सिस्टम क्रिएट हो रखा है। ओके, नाउ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मैंने आपको बताया कि सबसे पहले यहाँ पर it decided that securing a UCC was not within the scope, fundamental rights में नहीं ला सकते। जो हमारी कंट्री की डाइवर्सिटी है यहाँ पर, एंड उस टाइम पे तो ताजा ताजा अभी हम वहाँ पर पार्टीशन हुआ था, ऑलरेडी पेन में थे, तो उन्होंने कहा कि नहीं ला सकते। ऑल्दो ये वुमेन्स के लिए इक्वालिटी लेकर आ रहा है, एक नेशनल इंटीग्रेशन कर रहा है, डिस्क्रिमिनेशन हटा रहा है, डेरोगेटरी लॉज को अलग कर रहा है, बट स्टिल उस टाइम पे अंबेडकर जी ने कहा कि डिजायरेबल तो है बट ये इसको अभी वॉलेंट्री रखा जाए। ये तो था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का यहाँ पर इसका से। अगर हम जुडिशियल स्टैंड करें तो तीन जजमेंट्स हमारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। नंबर वन आती है शाहबानू केस। शाहबानू केस में 73 ईयर ओल्ड वुमेन को यहाँ पर डिवोर्स दे दिया जाता है। उसके बाद वो मेंटेनेंस के लिए डिमांड करती हैं या एलिमनी की, तो ये कहा जाता है कि जो इद्दत का टाइम है, इद्दत का टाइम मतलब 90 डेज, उस टाइम पर मेहर की मनी जो है वो दी जाएगी। तो जो सेक्शन 125 है सीआरपीसी का, वो कहता है कि भाई सब पे लगता है provided for the maintenance of wife. But उस टाइम पे कांग्रेस गवर्नमेंट ने led by the Rajiv Gandhi pressure में आके कह लीजिए या किसी भी कारण उन्होंने कोर्ट की यहाँ पर जजमेंट को ओवररूल करा और लेजिस्लेशन ला दिया मुस्लिम वुमेन एक्ट 1986। ये एक्ट ला दिया और कहा कि जो सेक्शन 125 है वो मुस्लिम वुमेन पे एप्लीकेबल नहीं होगा। यहाँ से दो एम आपके पास आते हैं, one is the Muslim, second is the मंदिर। ये डबल एम वहाँ पे चलने स्टार्ट हुए एंड उसके बाद से ही मंदिर की लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। Second case is a Sarla Mudgal case. Sarla Mudgal case में क्या होता है कि एक हिंदू मैन होता है, वो यहाँ पर फर्स्ट मैरिज को यहाँ पर डिसॉल्व नहीं करता है और उसके बाद मुस्लिम में कन्वर्ट होता है, सो डैट उसके बाद वो कहता है कि अब मैं चार शादी कर सकता हूं। इस केस में यह कहा गया a second marriage solemnized after converting to Islam would be offence under section 494 of Indian Penal Code. ये सबसे पहला क्लोज है जो यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की जरूरत है, क्योंकि इसके बाद ये सबके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगा। एट प्रेजेंट मुस्लिम्स फोर मैरिज की तरफ जा सकते हैं। नाउ सबसे important case Kesavananda Bharati case, KBC case, जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर निकल कर आया, मूलभूत ढांचा हमारा कि भाई आप संविधान को चेंज कर सकते हो बट मूलभूत ढांचे को नहीं हिला सकते। मूलभूत ढांचा बेसिक स्ट्रक्चर कौन डिफाइन करता है? सुप्रीम कोर्ट करता है। नाउ बेसिक स्ट्रक्चर का एक सबसे इंपॉर्टेंट है सेक्युलरिज्म। भाई हमारा कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है। जब आजादी, जब पार्टीशन हुआ था तो पाकिस्तान आप देखते हैं कि रिलीजन के बेस पे अलग होता है, मुस्लिम कंट्री बनती है, बांग्लादेश मुस्लिम कंट्री बनती है, बट इंडिया स्टिल सेकुलर है। और यही तो खास बात है हमारे भारत में। Chief justice M S M Sikri कहते हैं No court can compel the government to lay down a UCC stating it is essentially desirable integrity and unity. भाई इसके लिए बहुत जरूरी है। इवन डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने इसका फेवर करा। एंड रिसेंटली केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद कहते हैं कि भाई इससे इक्विटेबल जस्टिस आएगी सभी कम्युनिटी के लिए, यहाँ पर डेरोगेटरी लॉज हटेंगे, डिस्क्रिमिनेशन हटेगी, इक्वालिटी आएगी, वुमेन को प्रॉपर्टी में इक्वल राइट मिलेंगे एंड वुमेन की हेल्थ पे प्रॉपर यहाँ पर क्या होगा, अच्छा प्रभाव पड़ेगा। इसी कारण एक ट्रिपल तलाक भी आया, यहाँ पर हटाया गया था सरकार के द्वारा। अब क्या क्या फेवर्स में आ रहे हैं यूसीसी के, ठीक है। सीएपीएफ के पेपर में कई बार ऐसे आ जाते हैं, आप प्रॉपर ढंग से ये पॉइंट्स लिख सकते हैं। भाई सबसे पहले तो नेशनल इंटीग्रेशन होएगी, सेम हो जाएगा। वोट बैंक पॉलिटिक्स, भाई इस, इस टाइम पर एट प्रेजेंट क्या चल रहा है, या तो रिजर्वेशन, ठीक है, रिजर्वेशन जो कि 10 साल के लिए दिया गया था बट एक्सटेंड होता गया, अब बैंक वो, वो यहाँ पर वोट बैंक पॉलिटिक्स स्टार्ट हो गई। उसके बाद सेम यहाँ पर आता है, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम लगा रहता है, क्वाइट ऑब्वियस है, ये खत्म हो जाएगा। ये जुडिशरी के लिए जो एक ऑल्टरनेट जुडिशियल सिस्टम क्रिएट यहाँ पर हो गया है, ये प्रॉब्लम हट जाएगी, क्वाइट ऑब्वियस है, हम प्रोग्रेसिव नेशंस के बीच में आ जाएँगे। देन ये वुमेन को और राइट देगा, मैंने आप सबको आपको बताया किस तरीके से प्रॉपर्टी में राइट आएगा, किस तरीके से मैरिज वाला पर्पस सॉल्व होगा, एंड ये सारे इंडियन सेम रहेंगे। एंड उसके बाद अगर आप मैं हिंदू मैरिज एक्ट 1955 की बात करूं तो यहां पर ये प्रोहिबिट करता है marriage amongst close relative but considered auspicious in south of India. भाई हिंदू मैरिज एक्ट तो कहता है कि भाई क्लोज रिलेटिव्स में शादी ना हो, बट मैंने खुद एक्सपीरियंस भी करा है जब मैं जॉब में था, सर्व कर रहा था मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में, कि मुझे कई बार महाराष्ट्र के लोग मिलते थे, महाराष्ट्र में और केरला में यहाँ पर कई बार मामा के घर पे शादी होती है, क्लियर। तो यहाँ पर ये, ये क्लॉज हट जाएगा, सबके लिए सेम हो जाएगा। आर्टिकल 25, 26 फ्रीडम ऑफ रिलीजन कहता है, बट यूसीसी उसको अपोज नहीं कर रहा है, क्योंकि जो, जो ये पॉइंट है यहाँ पर आर्टिकल 25, 26 या फिर ये वाला it rights to the women, यहाँ पर हरदम ये कहा जा रहा है कि भाई आप हमारे पर्सनल लॉज के बीच में इंटरफेयर कर रहे हो, इसलिए सभी से व्यूज मांगे हैं एंड ये कहा गया है कि सभी के सेंटीमेंट्स को यहाँ पर कंसीडर किया जाएगा। ओके, अगेंस्ट क्या है कि वन नेशन वन लॉ, ये कह रहे हैं कुछ यहाँ पर बंदे कि भाई जो आपका आईपीसी है और इंडियन पिनल कोड और सीआरपीसी, ये भी सब पे सेम नहीं लग रहा। इसका उन्होंने एक पॉइंट दिया कि जो एंटीसिपेटरी बेल है, एंटीसिपेटरी बेल मतलब आपको एंटीसिपेशन हो रहा है कि भाई आपको गिरफ्तार किया जा सकता है, तो वो भी हर स्टेट टू स्टेट वेरिएट है। इसका एक रीजन मैं आपको बताता हूं, किसी स्टेट में क्राइम ज्यादा है, किसी में क्राइम कम है, इसी कारण आप देख रहे हैं थोड़ी सी वेरिएशन देखने को मिलती है। नंबर टू, वो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि भाई जो पर्सनल लॉज हैं वो कंकरेंट लिस्ट के अंतर्गत आते हैं। आपके पास यूनियन लिस्ट होती है, स्टेट लिस्ट होती है, कंकरेंट। यूनियन के ऊपर यूनियन लॉ बना सकता है, स्टेट के ऊपर स्टेट, कंकरेंट के ऊपर दोनों बना सकते हैं। वो कह रहे हैं कि अगर ऐसा ही था तो आप इसको यूनियन के अंदर रखते, सो that खाली पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर होती लेजिस्लेट करने की, आपने कंकरेंट लिस्ट में रख दिया, दैट मीन स्टेट के पास भी पावर है।
नंबर थ्री, ट्राइबल ग्रुप्स को बहुत प्रॉब्लम्स होने वाली हैं। वो कह रहे हैं कि भैया आप मिजोरम में चले जाइए, एक अलग यहाँ पे रूल है। आप मेघालय में चले जाइए, खासी, खासी ट्राइब है, खासी हिल्स जहां पर पूरे वर्ल्ड की वेटेस्ट प्लेस है मौसिनरम, तो कहते हैं जी खासीज में यहाँ पर अलग रूल है, तो ट्राइबल्स के व्यूज को भी मांगा गया है। एंड उसके बाद यहाँ पर उन्होंने कहा कि भाई ये जो आर्टिकल 25 से 28 है ना, right to freedom of religion, आप उसको इन्फ्रिंज करने की कोशिश कर रहे हो, ये पॉइंट इसके अगेंस्ट आ रहे हैं। ओके, अब वे अहेड क्या है कि क्वाइट ऑब्वियस है, हमें ब्रॉड माइंडेड आउटलुक से देखना पड़ेगा, बिकॉज पाकिस्तान जैसे देश में भी यहाँ पर ucc लगा हुआ है एंड इससे पहले ट्रिपल तलाक भी वहां पे हटा हुआ था। एक पाकिस्तान को एक गिने चुने चीजें हैं जहां पर इंडिया से थोड़ा सा आगे था ट्रिपल तलाक। यूनिफॉर्म सिविल कोड को यहाँ पर ड्राफ्ट किया जाए, बट सभी के सेंटिमेंट्स को यहाँ पर कंसीडर किया जाए बिकॉज बहुत सेंसिटिव मैटर है। एंड इसके अलावा जो उन्होंने कहा कि जो यहाँ पर एक गोवा एक लौता स्टेट है जहां पर पार्शियली यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लगा हुआ है, वो भी पुर्तगीज का सिविल कोड 1867। दैट मींस अगर किसी मुस्लिम की शादी गोवा में रजिस्टर हुई है तो यहां पर वो दोबारा से शादी नहीं कर सकता। The Supreme Court reportedly described Goa as a shining example with a ucc, कि भाई यहां पर जैसे गोवा में लगा हुआ है पुर्तगीज सिविल कोड, उस तरीके से एक एग्जाम्पल सेट किया हुआ है, ऑल्दो वहां पर पार्शियली लगा हुआ है एट प्रेजेंट। देन जैसे अगर मुस्लिम की शादी वहां पर रजिस्टर्ड हो गई है तो उसके बाद वहां पर वो यूनिफॉर्म तरीके से ही चल सकता है। तो ये सारी बहस थी ucc की। आई होप मैंने बहुत सिंपल लैंग्वेज में एंड कनेक्ट करके पढ़ाने की कोशिश करी एंड आप सबको समझ भी आ गया होगा। And with these words I conclude my today session. Jai Hind to all, take care.